हेलो एवरीवन, आज दिनांक 15 नवंबर 2024 को मॉर्निंग के टाइम में HP TET JBT oblique DLED का एग्ज़ाम जो है वो एचपी बॉस द्वारा कंडक्ट करवाया गया है। इस वीडियो में हम उस एग्ज़ाम का मैथ्स पार्ट जो है वो डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन रहेगा कि किसी वृत्ताकार क्षेत्र के चारों ओर की दूरी कहलाती है। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी परिधि। नेक्स्ट रहेगा 92, the degree of the polynomial. इस क्वेश्चन का आंसर मैं आपको कमेंट करके बता दूंगी। नेक्स्ट रहेगा 93, a die is thrown once then the probability of a not a prime number will be. 93 के लिए करेक्ट आंसर रहेगा option A half. 94, the polynomial is divided by x plus 1 then the remainder will be. Right answer रहेगा ऑप्शन ए 0। 95, यदि किसी समबाहु त्रिभुज की भुजा ए हो तो समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा। राइट आंसर रहेगा B root three upon four A square. 96, यदि किसी सिक्के को 4 बार उछाला गया हो तो कुल संभावित परिणाम होंगे। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी 16। नेक्स्ट रहेगा 97, the distance of the point from origin is equal to. Right answer रहेगा 97 के लिए ऑप्शन बी रूट थर्टीन। नेक्स्ट रहेगा 98, the additive inverse of minus seven upon nineteen is equal to. Right answer रहेगा option C seven upon nineteen. 99, किसी वृत्त पर स्पर्श रेखाओं की संख्या कितनी होती है? राइट आंसर रहेगा अनगिनत। नेक्स्ट है 100, the value of 39 plus minus twenty four minus fifteen is equal to. Right answer रहेगा option B 0। 101, the value of, value बतानी है इसकी। राइट आंसर रहेगा five raised power three. 102, निम्नलिखित में से किस आकृति में कोई सममिति रेखा नहीं है? वो रहेगी विषमबाहु त्रिभुज, ऑप्शन सी। नेक्स्ट रहेगा 103, the heights of 10 girls in centimetre are 135, 150, 139, 129, 132, 146, 149, 143 and 141. 1. What is the range of the data? Right answer रहेगा ऑप्शन ए 23 सेंटीमीटर। एक वर्गाकार स्विमिंग पूल का परिमाप 80 मीटर है तो पूल का क्षेत्रफल क्या होगा? राइट आंसर रहेगा 400 मीटर स्क्वायर। दिए गए रैखिक समीकरण two x minus three y equal to eight व four x minus six y equal to nine का राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए अद्वितीय हल है, यूनिक सॉल्यूशन।
वन ज़ीरो सिक्स किसी पार्क में कुल आगंतुकों में से थ्री अपॉन फाइव आगंतुक बच्चे हो तो आगंतुक बच्चों होने की प्रतिशतता क्या होगी? राइट आंसर रहेगा option B sixty percent. One zero seven किसी समकोण का दो तिहाई बराबर होगा। राइट आंसर रहेगा A sixty percent. One zero eight an egg cost two and half rupees, how much will one and half dozen cost? Right answer रहेगा option A forty five. One zero nine किसी वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल क्या होगा यदि वृत्त की त्रिज्या सेवन अपॉन टू सेंटीमीटर है? राइट आंसर रहेगा डी, इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट रहेगा one one zero the mode and median of a certain data are seven and eight respectively, the mean is equal to. Right answer option A seventeen upon two. किसी ए बी सी त्रिभुज में तो दी गई है तब कौन सी बराबर होगी? तो राइट आंसर रहेगा डी नाइन्टी डिग्री। नेक्स्ट रहेगा मान बताना है इसका, तो twenty nine point three six upon one thousand is equal to. Right answer रहेगा option A zero point zero two nine three six. Write the smallest three digit number which is divided by six, eight and twelve completely. Right answer A one twenty. Next है वन वन फोर किसी खिलौने कार का विक्रय मूल्य फाइव फोर्टी है और दुकानदार ने कार को बीस परसेंट लाभ पर बेचा हो तो कार का क्रय मूल्य होगा। राइट आंसर रहेगा फोर फिफ्टी। हमने इसी चैनल पे मैथ्स की बहुत सी क्लासेस जो हैं वो H P TET non medical तथा जे बी टी के लिए डाली थी, तो वहाँ से मैक्सिमम टॉपिक यहाँ पे आए हुए हैं। वन वन फाइव ट्वेल्व में से सात घटाना ट्वेल्व में डैश डैश जोड़ने के समान है। राइट आंसर रहेगा A minus seven. One one six यदि कथन sine two A equal to two sine A सही हो तो एंगल ए बराबर होगा। राइट आंसर रहेगा option A zero degree. Next रहेगा आइडेंटिफाई इज इक्वल टू, ये बताना है कि किसके बराबर है, तो राइट आंसर रहेगा option D none of this. One one eight fifteen भुजाओं वाले एक नियमित बहुभुज के बाहरी कोण का माप बराबर होगा। राइट आंसर रहेगा वन वन एट के लिए ऑप्शन ए।
नेक्स्ट है वन वन नाइन, पंद्रह वर्ष बाद रवि की आयु उसकी वर्तमान आयु की चार गुनी हो तो रवि की वर्तमान आयु क्या होगी? तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए फाइव वर्ष। तो बहुत ही आसान तरीके से जो हमने अपने इसी चैनल पे मैथ्स की क्लासेस डाली हुई हैं, वहाँ पे ट्रिक के द्वारा जो है ये मैक्सिमम टॉपिक यहाँ से जो जहाँ जहाँ से क्वेश्चन बने हुए हैं वो सॉल्व करवाए थे। वन ट्वेंटी किसी चतुर्भुज के आंतरिक कोणों का योगफल होगा। राइट आंसर रहेगा बी थ्री सिक्सटी। आप हमारे चैनल पे physics, chemistry, maths, GK, psychology, Hindi, English ये सारी की सारी क्लासेस जो हैं आप हमारे चैनल से देख सकते हो। Thank you.